अस्सलाम वालेकुम। Chemistry part 2 chapter 2 S block elements और टॉपिक है role of gypsum in agriculture as well as in industry. Gypsum का जो इंडस्ट्री में role है ये लॉन्ग क्वेश्चन के हवाले से भी इम्पोर्टेंट और इसके अंदर से शॉर्ट क्वेश्चन दो इम्पोर्टेंट हैं, एक तो एक्सरसाइज में दिया गया और एक इसी टॉपिक के अंदर दिया गया है। और दूसरा कि gypsum को हम किस तरह से चेंज करते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस में, ये भी हमने इस टॉपिक में पढ़ना है, वो अलग से एक शॉर्ट क्वेश्चन है। तो 2 से 3 शॉर्ट क्वेश्चन इंडस्ट्री के अंदर से बनेंगे और role of gypsum in agriculture, कि एग्रीकल्चर में इसका क्या role है, ये भी शॉर्ट क्वेश्चन के हवाले से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो हम स्टार्ट करते हैं gypsum को। सबसे पहले डिफाइन करते हैं gypsum है क्या। It is calcium sulphate decahydrate। ठीक है, अगर हम फार्मूला लिखें इसको, फार्मूला से कैसे डिफाइन करेंगे, it is called calcium sulphate decahydrate, ये फार्मूला आ जाएगा। और अगर हम डिफाइन करें इसको gypsum को, तो सबसे पहले इसका role आएगा एग्रीकल्चर में, कि एग्रीकल्चर के अंदर जो है वो gypsum का क्या role है। एग्रीकल्चर है कि gypsum को यूज किया जाता है एज आ फर्टिलाइजर। ठीक है, आप लोग पढ़ चुके हैं, बायो वालों को आइडिया होगा, फर्टिलाइजर्स वो मिनरल्स होते हैं जो कि जमीन के अंदर ऐड किए जाते हैं प्लांट को इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स या प्रोवाइड करने के लिए, उनको हम फर्टिलाइजर्स कहते हैं। तो gypsum also use as a fertilizer. जब जमीन के अंदर इसको ऐड करते हैं तो उसके अंदर इसमें दो कंपोनेंट मौजूद हैं जो कि ये प्रोवाइड करता है, जिस जमीन के ऊपर हम gypsum को ऐड करते हैं एज अ फर्टिलाइजर। ठीक, इसमें एक एलिमेंट कैल्शियम और दूसरा इसमें क्या मौजूद है, सल्फर। तो पहले कैल्शियम की क्या इंपॉर्टेंस है प्लांट्स के लिए, वो कहता है कि हम कहते हैं जमीन पर या उन प्लांट्स के लिए जहां पर हम ऐड कर देते हैं gypsum, वहां से इसको सल्फर जो है वो मिला करती है प्लांट्स को, और साथ साथ उसके क्या मिलती है, कैल्शियम। दोनों का अलग से role है। जैसा कि कैल्शियम का जो role लिखा गया, कैल्शियम के role में वो लिखता है कि it is important in crop production.
ठीक है, फसलें या जो क्रॉप है उनकी प्रोडक्शन के लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्योंकि प्लांट्स को चाहिए होता है कैल्शियम अपनी ग्रोथ के लिए भी। एक तो क्रॉप प्रोडक्शन के लिए कि ग्रोथ के लिए, नंबर 2 ये सॉइल के लिए इस लिहाज से भी इंपॉर्टेंट है कि ये प्रिवेंट करता है लीचिंग। लीचिंग क्या होती है कि जब बारिश का पानी जमीन पे पड़ता है तो वो अपने साथ बहुत सारे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट उनको बहा कर ले जाता है। इस प्रोसेस जमीन के नीचे बहा कर ले जाना, इसको कहा करते हैं लीचिंग। देखिए बारिश का पानी पड़े, फर्ज करें ये हमारी सॉइल, यहाँ पर बारिश का पानी पड़ा, वो यहाँ से इंपॉर्टेंट मिनरल को उठाकर नीचे ले गया डिजॉल्व करके, ठीक है, अपने साथ बहाकर हम कह सकते हैं डिजॉल्व करके नीचे ले गया। इस प्रोसेस को कहते हैं लीचिंग। एक और फिनोमेना भी होता है न्यूट्रिएंट का सॉइल से जो है अवे मूव करने का, कि बारिश का पानी पड़े और वो नीचे की तरफ ना जाए बल्कि वहां से इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट को लेकर दूसरी तरफ चला जाए। इस प्रोसेस को कहते हैं रन ऑफ हो जाना, इस वाटर को कहते हैं रन ऑफ वाटर। तो इन दो तरीकों से जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट होते हैं सॉइल के, वो जो है वो सॉइल से अवे चले जाते हैं। तो अगर इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट नहीं है तो प्लांट की जो प्रोडक्शन है या क्रॉप की प्रोडक्शन है वो बेटर नहीं होगी। तो कैल्शियम क्या करता है कि इन इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट को अपने साथ बाइंड करता है। इस प्रोसेस को शायद आप लोगों ने बायो में पढ़ा हो कि जमीन के ऊपर, सॉइल के ऊपर न्यूट्रिएंट का फ्लॉक्यूलेट होना या एग्रीगेट हो जाना, ठीक है, इस प्रोसेस को कहते हैं फ्लॉक्यूलेशन या एग्रीगेशन या एग्लोमेरेशन। इसका क्या मतलब होता है कि कैल्शियम क्ले के साथ मिलकर इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट को बाइंड कर लेता है सिंपल लफ्जों में। तो अगर वो बाइंड हो जाएंगे तो अब वाटर के लिए इजीली अवेलेबल नहीं है कि वो इसको क्या कर जाए, लीच करके वहां से बहा कर ले जाए। तो ये इंपॉर्टेंट आ जाती है कैल्शियम की कि कैल्शियम क्रॉप प्रोडक्शन और सॉइल की लीचिंग से क्या करता है, प्रिवेंशन करता है। नंबर 2, अब आ गया सल्फर। सल्फर का क्या role है? तो सल्फर का एक तो कि ये पार्ट है प्रोटीन का। आपको पता है लिविंग ऑर्गेनिज्म चाहे प्लांट्स हैं उनके अंदर भी प्रोटीन मैन्युफैक्चरिंग होती है। तो पहली बात कि ये प्रोटीन के हवाले से इंपॉर्टेंट कि ये पार्ट है प्रोटीन का। और नंबर 2 के सल्फर का जो है वो एक डायरेक्ट इन्फ्लुएंस है क्लोरोफिल डेवलपमेंट पे, इसका डायरेक्ट इन्फ्लुएंस है क्लोरोफिल डेवलपमेंट, ठीक है। प्लांट के अंदर क्लोरोफिल की डेवलपमेंट के लिए जो लीव्स का ग्रीन पार्ट है फोटोसिंथेसिस के लिए यूज होता है, उसकी डेवलपमेंट के लिए सल्फर का role है। कहते हैं कि एंजाइम जो कि क्लोरोफिल की डेवलपमेंट करते हैं उनका पार्ट होती है सल्फर, ठीक है। तो आपको पता है कि बहुत सारे एंजाइम्स को इनऑर्गेनिक जो है एलिमेंट चाहिए होते हैं, अपने साथ बाइंड करते हैं ताकि उनकी प्रॉपर फंक्शनिंग हो। तो सल्फर उन एंजाइम का पार्ट है। तो इसका मतलब है कि क्लोरोफिल की डेवलपमेंट अगर होगी तो प्लांट की ग्रोथ भी जो है वो बेटर होगी। तो अगर उनके अंदर क्लोरोफिल की डेवलपमेंट नहीं है तो आपने पढ़ा होगा कि प्लांट का जो कलर है वो चेंज हो जाता है, पत्तों का पेल येलो कलर या पेल ग्रीन कलर कहता है उनका हो जाएगा अगर सॉइल के अंदर डेफिशिएंसी होगी किसकी, सल्फर की। ये इंपॉर्टेंस है सल्फर की भी for the development of the plants. तो ये था बच्चे role of the gypsum in the agriculture. एक और उसने यहाँ इंपॉर्टेंस लिखी सल्फर की कि जब सल्फर जमीन पर सॉइल पर मौजूद होती है तो रूट्स की भी इनलार्जमेंट होती है, रूट्स ज्यादा से ज्यादा इनलार्ज होती हैं, ग्रो करती हैं। तो आपने पढ़ा जितनी प्लांट्स की रूट जो है वो डेवलप करती हैं, जितनी वो इनलार्ज हो उतने वो न्यूट्रिएंट्स और ज्यादा हासिल करते हैं जमीन से, तो उतनी ज्यादा प्लांट की जो है वो प्रोडक्शन होती है या क्रॉप की प्रोडक्शन जो है उतनी क्या हो जाएगी, बेटर हो जाएगी। तो ये हमारे पास था importance role of gypsum in the agriculture. अब आते हैं दूसरा role of gypsum in the industries. Industry के अंदर जो है gypsum की क्या इंपॉर्टेंस है। तो ये जब हम पढ़ रहे थे वहां पर एक शॉर्ट क्वेश्चन दिया गया, जब हम लोग सल्फेट्स पढ़ रहे थे, कहता है अगर हम कैल्शियम सल्फेट डेकाहाइड्रेट लें, इसको हम लोग हीट करें, ठीक है, बहुत ज्यादा इसको हीट नहीं करना। जब हम इसको कहता है स्लोली हीट करना शुरू होते हैं तो बाय हीटिंग इसमें से वाटर मॉलिक्यूल जो है वो रिमूव होना शुरू हो जाते हैं। अगर हम यहाँ इसको लिखें, दो मैंने मॉलिक्यूल लिखे कैल्शियम सल्फेट के डेकाहाइड्रेट के, तो कहता है by heating it loses 3/4 water molecule, ठीक है, 3/4 मीन 3 हिस्से। हम यहाँ फर्ज करें तो इसमें कितने वाटर होंगे, 4 वाटर मॉलिक्यूल होंगे, तो इसमें से 3/4 मॉलिक्यूल जो है वो आप रिमूव कर दें। यहाँ हम इसको क्या लिखेंगे, it removes 3/4 water molecule. तो ये जो बनने वाला आगे हमारे पास न्यू सब्सटेंस है जो कि gypsum को हीट करने से बना, ठीक है, ये डाइमेरिक फॉर्म में, क्योंकि दो हम मॉलिक्यूल ले रहे थे, इस बनने वाले कंपाउंड का नाम है प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। तो इंडस्ट्री के अंदर हम इसका role पढ़ते हैं gypsum का, कहता है इसका role क्या है कि जब हम इसको हीट करते हैं कैल्शियम सल्फेट डॉट डेकाहाइड्रेट, जिसको हम gypsum कह रहे हैं, कहां तक इसको हीट करना है, अबव 100 डिग्री सेल्सियस। अगर कहता है 100 डिग्री सेल्सियस से हम इसको ऊपर हीट करें तो पहले ये इसमें से 3/4 वाटर मॉलिक्यूल लूज करेगा और लूज करने पर ये एक व्हाइट पाउडर में चेंज होगा, व्हाइट कलर के सॉलिड में, जिसका नाम क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस।
अच्छा, आपको पता है अगर हम इसको केल्विन में चेंज करें तो केल्विन में चेंज करते हुए ये बनेगा 373 केल्विन। जैसे इसको 373 से अबव लेकर जाना है तो उस टाइम 3 वाटर मॉलिक्यूल लूज करने से ये किसमें चेंज हो जाएगा, calcium sulphate dimeric form monohydrate में, जिसका दूसरा नाम क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस। हाँ, इसको 393 केल्विन से अबव हीट नहीं करना। अगर इसको 373 से अबव हीट करते हैं, 374 कर लें, 5 या 80 तक, तब हमारे पास ये प्रोडक्ट बनेगा। लेकिन अगर हमने बहुत ज्यादा स्ट्रांगली हीट कर दिया, 393 तक हीट कर दिया, तो ये भी वाटर मॉलिक्यूल इसमें से रिमूव होगा और ये चेंज हो जाएगा anhydrous form of calcium sulphate, जिसका नाम है डेड बर्न्ट gypsum. ठीक है, जलाकर मुर्दा किया हुआ gypsum, डेड बर्न्ट gypsum. इनका डिफरेंट यूज है, तो इसलिए ये डिपेंड करता है कि हम इसको gypsum को आगे बनने वाले कंपाउंड को किस पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं। ठीक है, हम अभी देखेंगे इसकी डिफरेंट टाइप्स होंगी। अगर हम बहुत ज्यादा हार्ड मटेरियल के तौर पर यूज करना चाहते हैं तो इसकी एनहाइड्रस फॉर्म यूज करेंगे। अगर हम बहुत ज्यादा हार्डर मटेरियल के तौर पर नहीं बल्कि स्मूथ मटेरियल के तौर पर यूज करना चाहते हैं तो उस वक्त इसकी ये प्लास्टर ऑफ पेरिस वाली फॉर्म यूज करेंगे। तो ये डिपेंड करता है इसके यूज के ऊपर कि इसको यूज किस तरह से किया जाता है। तो यहाँ ये शॉर्ट क्वेश्चन है, how plaster of Paris are formed. तो ये आपने वो जो सल्फेट्स का लास्ट पार्ट है वहां उसकी इक्वेशन दी गई है कि when it is heated it converted into this. ये शॉर्ट क्वेश्चन जो है इसके अंदर याद करना है। अब हम आते हैं इसके यूज की तरफ कि what are the use of plaster of Paris. तो एक्चुअल में यूज तो ये gypsum का ही है कि हम इसको हीट करके बना लेते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस और आगे इसको क्या किया जाएगा, यूज किया जाएगा। कहता है जब प्लास्टर ऑफ पेरिस को, जो कि एक सॉलिड है, इसको मिक्स करते हैं वाटर के साथ, तो मिक्स करते हुए, और मिक्स कैसे करना है कि इसका जो वेट है उसका हाफ वेट आपने वाटर लेना है, मतलब वाटर इसके तकरीबन अमाउंट से आधी अमाउंट जो है वो आप लोगों ने क्या करनी है, वाटर की ले लेनी है। उसके साथ जब इसको मिक्स करेंगे तो ये एक प्लास्टिक टाइप पेस्ट बन जाएगा। ठीक है, प्लास्टिक मीन सॉफ्ट हम कह सकते हैं। पहले ये बिल्कुल सॉलिड था, या प्लास्टिक टाइप, या हम इसको कह देते हैं विस्कस मास, यानी कि गाढ़ा जैसे एक चीज है, आप सॉलिड ले लें, उसको पानी में, थोड़े पानी में जो है आप डिसॉल्व करें, जैसे हमारी टूथपेस्ट होती है उस तरह विस्कस टाइप ये एक मास बन जाएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस को वाटर के साथ मिक्स होने पे। अब जब इसको थोड़ा ऐसे मिक्स करके हम छोड़ देंगे तो ये क्या होगा, हार्ड मास के अंदर चेंज होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, और ये हार्ड होना शुरू होगा और कहता है हार्ड होते होते इसको 10 से 15 मिनट लगेंगे। पहले ये विस्कस टाइप मास था, जब ये हार्ड होना शुरू होगा तो इसके वॉल्यूम में एक्सपेंशन होगी, ये एक्सपेंड करेगा और एक्सपेंड करके कहता है it change into hard porous mass. Porous mean कि जब ये हार्ड होगा, फैलेगा, उसके अंदर छोटे छोटे से पोर्स बन जाएंगे, ठीक है, और इसके वॉल्यूम में क्या हो जाएगी, एक्सपेंशन। बुक में लिखा है तकरीबन 1% इसका वॉल्यूम जो है वो क्या कर जाएगा, एक्सपेंड कर जाएगा। तो इसका यूज क्या होगा कि ये जो विस्कस मास है ये बाइंडिंग के लिए यूज होता है, ठीक है। बाइंडिंग कहाँ कहाँ पर जो है इससे क्या क्या बनाए जा सकते हैं, आमतौर पर ना इसको अगर हम उर्दू में लिखें तो इसको कहते हैं प्रोटीन। आप लोगों ने शायद देखा हो ये दीवारों के अंदर सुराख हो जाते हैं, उनके अंदर वो व्हाइट कलर का एक मिनरल मटेरियल जो है वो पेस्ट करके लगा देते हैं, जो कि बाद में हार्ड हो जाता है। वो यही होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। इसका नाम देखें, प्लास्टरिंग का मतलब होता है फोर्सफुली किसी चीज को किसी शक्ल में डालना। जैसे हम स्टैचू बनाते हैं, ठीक है, स्टैचू का मतलब होता है हमारे पास ये सॉलिड था, इसको हम एक शक्ल देकर उसी शक्ल का सॉलिड बना लेते हैं। तो इसका मतलब होता है प्लास्टरिंग कि फोर्सफुली आपने किसी ना किसी स्पेसिफिक फॉर्म में किसी चीज को डाल दिया, वो होता है प्लास्टरिंग। तो वहां से ये लफ्ज लिया प्लास्टर। पेरिस मीन कि पेरिस के अंदर जितनी भी बिल्डिंग्स बनाई गई हैं या उसके अंदर सीमेंट के अंदर ये जो है हमारा मटेरियल ये मिक्स किया गया है, तो इसलिए पेरिस के हवाले से कि वहां जितनी भी कंस्ट्रक्शन है उसको यूज किया गया एज अ बाइंडर, इसका नाम क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो हम यहाँ पढ़ रहे थे कि इसका विस्कस मास जो होगा वो यूज होगा बाइंडिंग के लिए, ठीक है। क्यों, कैसे, जब हम विस्कस मास को लेंगे तो इसको यूज करते हुए पहला कि हम दीवारों के अंदर जो सुराख हैं उनको क्या कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं। इसके लिए वो लफ्ज यूज करता है मोल्ड्स। मोल्ड्स का मीनिंग भी आप यहाँ सुराख ले सकते हैं कि उनको क्या कर देगा ये इजीली स्मूथली उसको क्या कर देगा, कंप्लीटली ये फिल कर देगा। दूसरा कि हम इससे प्लास्टर वॉल्स यानी कि वॉल्स के ऊपर प्लास्टरिंग के लिए इसको क्या करते हैं, यूज करते हैं, एज अ बाइंडर यूज करते हैं। कास्ट ऑफ स्टेचुअरी यानी कि जो हम स्टैचू बनाया करते हैं डिफरेंट टाइप्स के, वो किससे बनते हैं, इसी प्लास्टर ऑफ पेरिस से, ठीक है। क्योंकि इसकी एबिलिटी है एज अ बाइंडिंग, तो ये बैंडेजेस के तौर पर यूज होता है। कहता है वो फ्रैक्चर बोन्स हो तो उनको होल्ड करने के लिए आपने देखा होगा लोगों के अगर हड्डियां टूट जाती हैं तो उनको जो फ्रैक्चर बोन्स होती हैं उनको अपनी जगह पर करने के लिए ना उन हड्डियों की वो बैंडेज करते हैं। बैंडेज के लिए प्लास्टरिंग की यूज होती है, उसके अंदर भी प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वो क्या होता है यूज, जो कि बोन्स को अपनी जगह पर सेट कर देता है, उसको मजीद आगे हिलने नहीं देता। तो ये यूज होता है हमारे पास प्लास्टर ऑफ पेरिस का।
अच्छा, अब जो मार्केट के अंदर पेरिस प्लास्टर यूज होते हैं उसके लिए उसने वर्ड यूज किया स्पेशल प्लास्टर्स। स्पेशल प्लास्टर का मतलब क्या होगा कि उनके साथ डिफरेंट टाइप्स के और भी कंपाउंड मिक्स करके उसको डिफरेंट पर्पस के लिए क्या किया जाएगा, यूज किया जाएगा। जैसा कि नंबर 1 प्लास्टर यूज होता है एज आ सीमेंट प्लास्टर। अब ये सीमेंट प्लास्टर क्या है, पहले आपको ये शॉर्ट क्वेश्चन ये यहां से देखना है, what is the use of plaster या how plaster of Paris are to be used। तो ये जो बुक के अंदर पैराग्राफ है कि when it is mixed with water it change into a hard porous mass within 13 to 15 minutes, volume expansion occur, so they give a smooth impressions which completely filled molds, यानी कि सुराख वगैरह को फिल कर लेगा। तो ये इसका शॉर्ट क्वेश्चन होगा, how plaster of Paris are used। अब आ गया कि हमें बाजार के अंदर डिफरेंट टाइप के स्पेशल टाइप के प्लास्टर मिलते हैं, जिसके अंदर नंबर 1 है सीमेंट प्लास्टर। सीमेंट प्लास्टर क्या होता है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस प्लस इसमें ऐड कर देते हैं सीमेंट प्लस वाटर, तो ये यूज किया जाता है एज अ बाइंडिंग मटेरियल के तौर पर। ठीक है, कहाँ यूज करते हैं? दीवारों के, घरों के बाहर वाली साइड पर भी और अंदर वाली साइड पर भी दीवारों की कोटिंग इससे करते हैं, जिसको मैंने ऊपर बताया कि इसको कहते हैं प्लास्टर वॉल्स। ठीक है, इससे क्या होता है कि इन प्लास्टर को करने से स्मूथ इंप्रेशन मिलता है, मतलब सरफेस को स्मूथ बनाने के लिए जो दीवारों के ऊपर प्लास्टरिंग की जाती है, कवरिंग की जाती है, ठीक है, वो हमारे पास किसकी होती है, सीमेंट प्लास्टर्स की। तो ये कहलाता है हमारा सीमेंट प्लास्टर। अच्छा, ये है कि जब हम प्लास्टर के साथ सीमेंट को मिक्स करते हैं और जैसे इसमें वाटर ऐड करते हैं, ये बड़ी जल्दी से हार्ड मास में चेंज हो जाते हैं। जैसे ही हम सीमेंट के अंदर या प्लास्टर के अंदर वाटर ऐड करें, खास तौर पर सीमेंट के अंदर, तो वाटर को ऐड करते हुए अभी ये विस्कस मटेरियल में चेंज होते हैं और उस विस्कस मटेरियल का हार्ड मास में चेंज होना, इस प्रोसेस को बोला करते हैं सेटिंग टाइम। तो क्या होगा सेटिंग टाइम कि आप फर्ज करें सीमेंट ले लें, आप सीमेंट को सारे जानते हैं, आप इसमें वाटर मिक्स करें तो आपको पता है ये कुछ पहले वेट मास में चेंज होता है, विस्कस मास में, फिर ये बाद में हार्ड होना शुरू हो जाता है। उस वेटिंग से लेकर हार्ड होने तक वाले टाइम को हम क्या कहते हैं, सेटिंग टाइम। अगर वो बड़ी जल्दी सेट हो जाए यानी कि हार्ड हो जाए, तो इसका मतलब है हम उसको अपने यूजफुल पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते, एज अ अच्छी तरह से कोटिंग नहीं की जाएगी, प्लास्टरिंग वॉल्स के ऊपर अच्छी तरह से नहीं की जाएगी। तो अगर हम चाहते हैं कि ये सेटिंग टाइम बढ़ जाए, तो कहता है इस सीमेंट प्लास्टर्स के अंदर, क्योंकि सीमेंट बड़ी जल्दी सेट होता है, जब हम सीमेंट प्लास्टर को यूज कर रहे हों तो ये प्लास्टर बड़ी जल्दी से हार्ड में चेंज होगा, तो कहता है इसका सेटिंग टाइम बढ़ाने के लिए इसके अंदर क्या यूज ऐड कर देते हैं, रिटार्डर। रिटार्डर क्या होंगे, कोई ऑयल या ग्लू वगैरह कहता है ऐड कर देंगे, जो कि इसका सेटिंग टाइम जो है वो क्या कर देते हैं, इंक्रीज। और क्या यूज होगा सीमेंट प्लास्टर का, मैंने कहा कि ये दीवारों के एक्सटीरियर और इंटीरियर पर ऐड करते हैं ताकि वो दीवारों के ऊपर स्मूथ इंप्रेशन आ जाए, सरफेसेस क्या हो जाए, स्मूथ हो जाए। बुक के अंदर सिर्फ यही लिखा गया है रिटार्डर के तौर पर, तो आप ये लिख सकते हैं कि when mixed with cement, इसको नाम देंगे सीमेंट प्लास्टर, तो ये दीवारों के एक्सटीरियर और इंटीरियर को स्मूथ करने के लिए क्या होगा, यूज होगा। दीवारों के ऊपर इसकी क्या कर देते हैं, कवरिंग कर देते हैं, ठीक है। और इसके बाद नंबर 2 पे जो प्लास्टर हमें बाजार के अंदर प्लास्टर मिलते हैं वो दूसरी टाइप है हार्ड फिनिश प्लास्टर। अब हार्ड फिनिश प्लास्टर क्या है, वो कहता है कि जब हम लेते हैं एनहाइड्रस gypsum, जो कि ये था कैल्शियम सल्फेट, इसका दूसरा नाम क्या है, डेड बर्न्ट gypsum. जब हम इसको लेते हैं और इसके साथ मिक्स करते हैं हाई टेम्परेचर के ऊपर एलम या बोरेक्स, ठीक है, तो ये बनने वाला प्लास्टर हमारा क्या कहलाता है, हार्ड फिनिश प्लास्टर। देखिए नाम से जाहिर है कि प्लास्टरिंग ही करेंगे, मीन हम कवरिंग करेंगे, ठीक है, लेकिन वो कवरिंग अब क्या होगी, इससे ज्यादा हार्ड होगी। ये आमतौर पर कहा कि जब भी आप देखा हो टेनिस कोर्ट, ये जो लोग टेनिस बॉल खेल रहे होते हैं उसी तरह एक टेनिस कोर्ट भी होता है जिसमें बॉल दीवार के साथ लग रही होती है। तो कहता है अगर हम बॉल बहुत ज्यादा तेजी से दीवारों के साथ मारें तो आमतौर पर हमारे पेंट वगैरह जो उनके अंदर क्रैक पड़ जाते हैं, लेकिन अगर एक हार्ड फिनिश प्लास्टर किया हो तो ये बहुत ज्यादा ड्यूरेबल होता है, इसको बर्दाश्त कर जाता है, बहुत हार्ड मटेरियल होता है जिससे उसके ऊपर क्रैक नहीं पड़ते और दीवारों को इससे क्या कर देते हैं, कवर कर देते हैं। तो ये प्लास्टर हमारा क्या कहलाता है, हार्ड फिनिश प्लास्टर। कैसे बनेगा, एनहाइड्रस gypsum या डेड बर्न gypsum, उसको हीट किया जाएगा। हीट के लिए उसने वर्ड क्या यूज किया है, कैल्सिनेशन। कैल्सिनेशन का मतलब होता है हीट करना at a higher temperature, at a high temperature. तो उससे हाई टेम्परेचर पर हीट करके इसके साथ इसको मिक्स करते हैं एलम या बोरेक्स को। बोरेक्स हमने कहा था सोडियम का और बोरॉन का मिनरल है जिसको भी यूज करते हैं उसी तरह से वो जो होती हैं चीजें पोरिंग या सुराख वगैरह या पोर कोई होम को कवर करने के लिए, या हम बोरेक्स का यूज पढ़ेंगे आगे जाकर, ठीक है। तो कहता है ये बनने वाला जो हमारा प्लास्टर होगा इसको कहते हैं हार्ड फिनिश प्लास्टर। इसकी क्या एबिलिटी होती है कि ये हार्ड फिनिश प्लास्टर या gypsum, जो डेड बर्न gypsum जिसके अंदर यूज करते हैं, इसकी ये प्रॉपर्टी है कि ये वाला जो प्लास्टर है ये स्लोली स्लोली वाटर एब्जॉर्ब कर जाता है, ये बहुत स्लोली वाटर एब्जॉर्ब करेगा और ये कभी भी दोबारा इस फॉर्म में चेंज नहीं हो सकता। कि एक तो ये बहुत स्लोली वाटर एब्जॉर्ब करेगा, इसके और दोबारा ये इस फॉर्म में चेंज नहीं हो सकता, इसलिए भी इसको क्या बोला करते हैं, हार्ड फॉर्म बोला करते हैं प्लास्टर्स की, ठीक है। और जब हम इसको यूज करेंगे, उसने बुक में लिखा है it gives hard finish. Hard finish mean कि जिसके ऊपर हम इसका कोट लगाएंगे तो बहुत ज्यादा हार्ड फॉर्म इसकी क्या हो जाएगी, हमें मिल जाएगी। कहता है अब इसका यूज क्या है कि अगर हम इसको मिक्स करते हैं वुड पल्प के साथ, वुड पल्प मीन के जब हम ये अब हमारे बनाते हैं बोर्ड वगैरह, आपने देखा उसके अंदर लकड़ी का बूरा होता है, उसको वुड पल्प कहते हैं। उसके साथ कहता है जब हम इसको मिक्स करते हैं और इसके पेस्ट को जो है यूज करेंगे तो इससे बनाए जा सकते हैं बोर्ड्स, ठीक है। वो वाले बोर्ड्स जो कि कंस्ट्रक्शन करनी हो बिल्डिंग की, यानी कि आपने देखा हो लकड़ी वगैरह से भी बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन की जाती है, तो वो लकड़ियों की जो होती हैं उनसे कंस्ट्रक्शन के लिए और साथ साथ पार्टीशंस के लिए। आपने अक्सर देखा हो घरों के अंदर जो होती है पार्टीशन वो लकड़ियों से कर ली जाती है, या उनको कंस्ट्रक्शन के तौर पर भी यूज किया जाता है, लकड़ियों के घर भी बनाए जाते हैं, कमरे भी बनाए जाते हैं। तो वो जो उनके अंदर वाल बोर्ड यूज होते हैं, बोर्ड यूज होते हैं, वो किसके बने होते हैं, जब वुड पल्प के साथ इसको मिक्स किया जाता है हार्ड फिनिश प्लास्टर को। इसके बाद कहता है gypsum का यूज आ गया कि gypsum is also use as a filler in paper industry. यहां gypsum का यूज था हार्ड फिनिश प्लास्टर के तौर पर और सीमेंट प्लास्टर के तौर पर, अब डायरेक्ट आ गया gypsum का यूज, तो ये gypsum का यूज होगा कि it is as use as a filler in paper industry, ठीक है। पेपर के अंदर सेलुलोज फाइबर के साथ अनदर मटेरियल होते हैं इनऑर्गेनिक जो कि फिलर के तौर पर एक्ट करते हैं, उसमें क्या यूज होता है हमारे पास gypsum. फिर इसका इंपॉर्टेंट यूज आ गया पोर्टलैंड सीमेंट में। तो gypsum के हमने 3 से 4 यूज पढ़ लिए कि प्लास्टर के तौर पर यूज होगा, number 2 filler, number 3 Portland cement. अब ये पोर्टलैंड सीमेंट क्या हुआ करता है, जब हम क्ले क्या होता है, एलुमिना प्लस सिलिका, सैंड और एल्यूमिनियम ऑक्साइड, इनको मिक्स करते हैं तो ये क्या होगा, क्ले। कहता है जब हम इसके साथ मिक्स करते हैं लाइम, लाइम हम कहते हैं कैल्शियम ऑक्साइड को, तो ये बनने वाला हमारा कंपाउंड क्या कहलाता है, सीमेंट कहलाता है, ठीक है। कहता है कि जब हम जो है क्ले को और लाइमस्टोन को, लाइमस्टोन होता है कैल्शियम कार्बोनेट, उनको हीट करें तो उसमें से एक्चुअल हमें मिलता है कैल्शियम ऑक्साइड। इन दोनों का जो मिक्सचर होता है, ठीक है, इसको बोला करते हैं क्लिंकर। और फिर उस क्लिंकर को जब हम फाइनली ग्राउंड पाउडर में ले आते हैं, इसको हीट करें, मिक्स करें, हीट करते हुए ये इसमें चेंज होगा ग्रेन की फॉर्म में, छोटे छोटे दाने जिसको हम कह सकते हैं वो होते हैं क्लिंकर। उसको पाउडर में कन्वर्ट करें तो वो पाउडर हमारा क्या कहलाता है, सीमेंट। या हम 15 चैप्टर में जब सीमेंट की पढ़ेंगे मैन्युफैक्चरिंग तो उसके अंदर जाकर सारा प्रोसेस पढ़ेंगे कैसे सीमेंट बनता है। तो अभी शॉर्ट के लिए इनको मिक्स करने से क्लिंकर, उसको पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करने से क्या बना, सीमेंट बन गया।
अब मैंने अभी आपको बताया सीमेंट के साथ आप वाटर को मिक्स करें तो वो बड़ी जल्दी से सेट हो जाता है, बड़ी जल्दी हार्ड होना शुरू होता है। तो आपको पता है कंस्ट्रक्शन के लिए उसको वेट रहना चाहिए, प्लास्टिक टाइप मटेरियल रहना चाहिए ताकि उसको अच्छी तरह से कोट कर दें, बाद में हार्ड हो। तो इस सेटिंग टाइम को इंक्रीज करने के लिए उसमें 2% क्या ऐड कर देते हैं, gypsum ऐड कर देते हैं। तो gypsum का क्या role होता है कि it prolong setting time, ये सेटिंग टाइम को इंक्रीज कर देता है, बड़ी जल्दी सीमेंट जो है वो हार्ड नहीं होता। तो एक्सरसाइज के अंदर क्वेश्चन है why we add 2% gypsum in Portland cement, तो उसके अंदर क्या आएगा, because it increases the setting time of the cement. ये इसके अंदर क्या था, इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन था। तो नहीं भी ये था हमारे पास role gypsum का इंडस्ट्री के अंदर भी और उसके साथ साथ एग्रीकल्चर में भी। तो आपने इसको थोड़ा सा ओवरव्यू कर लें। इसका यूज है प्लास्टर ऑफ पेरिस में, यहाँ ये शॉर्ट क्वेश्चन। फिर प्लास्टर हमें किस तरह से मिलते हैं मार्केट में, तो एक है सीमेंट प्लास्टर की फॉर्म में या हार्ड की फॉर्म में। ये स्मूथ सरफेस बनाने के लिए यूज होगा, ये हार्ड के लिए यूज होगा। और इसका ये बनता कैसे है, ये इसकी आपने जो है कंपोजिशन ये जरूरी तौर पर याद रखनी है, ठीक है। इसका यूज कहाँ पर है, हमने कहा वॉल बोर्ड बनाने के लिए, बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शंस के लिए इसका यूज किया जाएगा। फिर आ गया gypsum का यूज पोर्टलैंड सीमेंट में, तो ये भी लेटर से शॉर्ट क्वेश्चन है। तो ये था हमारा role of gypsum in agriculture as well as in industry. तो वीडियो को देखकर आप लोग जो है वो कमेंट जरूर करें, वीडियो को लाइक भी करें। अल्लाह हाफिज़।